हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो ये हमारा जो करंट अफेयर है, monthly जनवरी माह का करंट अफेयर है। इसमें आज हम टॉपिक है वो है हमारा खेल परिदृश्य। तो आज हम खेल परिदृश्य को करेंगे और इससे जितने भी क्वेश्चन बने हैं वो सारे को इसमें हमने कंप्लीट किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आप लोगों को बता दें कि हम बिहार एसआई के लिए बिहार करंट अफेयर भी स्टार्ट किए, जिसका दो वीडियो आप लोगों को आने वाला है। पार्ट वन मैंने अपलोड कर दिया, पार्ट टू मैं अपलोड कर दूँगी उसका, क्योंकि मैं उतना लंबा वीडियो बनाने में सक्षम नहीं हूँ, इसलिए मैं नहीं बना पाती। लेकिन हाँ, एक एक घंटे करके मैं दो वीडियो उसका कंप्लीट करवा दूँगी। तो एक हो चुका है और एक बाकी है, मैं उसका कर और कल से कल से परसों तक में उसका भी कंप्लीट हो जाएगा। धीरे धीरे मैं सारी चीज़ को कंप्लीट करवा दूँगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जिन लोगों को इस बुक का PDF चाहिए, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है हमारे डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टेनिस से हम स्टार्ट करते हैं। टेनिस में है कि टेनिस ये जो है मेलबर्न समरसेट फर्स्ट, ये 2022 में हुआ था। कौन सा? मेलबर्न समरसेट। और ये कहाँ हुआ था? ये ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ था, जो चार से लेकर नौ जनवरी तक चला था। और इस मेलबर्न समरसेट में एकल पुरुष एकल विजेता की बात करें तो पुरुष एकल विजेता रहे हैं राफेल नडाल, जो स्पेन के हैं, और उप विजेता रहे हैं मैक्सिम क्रेंसी, जो अमेरिका की है। मैक्सिम क्रेसी कहाँ की है? अमेरिका की, जो उप विजेता रही है। और महिला खिलाड़ी की बात करें तो महिला में विजेता बनी है सिमोना हालेप, जो रोमानिया की है। सिमोना हालेप ये कहाँ की है? रोमानिया की। और उप विजेता हैं महिला में वेरोनिका कुदेरमेतोवा, कहाँ की है? रूस की है। अगला है हमारा एडिलेड इंटरनेशनल 2022। एडिलेड इंटरनेशनल 2022 यह भी ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ है, जो तीन जनवरी से लेके 2022, तीन जनवरी से लेके 9 जनवरी तक हुआ है और 2022 में। और इस प्रतियोगिता में, एडिलेड प्रतियोगिता में पुरुष एकल विजेता रहे हैं गेल मोनाफिल्स, जो फ्रांस के हैं। गेल मोनाफिल्स कहाँ के हैं? फ्रांस के विजेता रहे हैं। और उप विजेता की बात करें कारेन खजानोव, कहाँ के हैं? रूस के हैं। कारेन खजानोव उप विजेता रहे हैं। महिला एकल की बात करें, महिला विजेता रही हैं एस्ले बाटी ऑस्ट्रेलिया की, और उप विजेता रही हैं एलिना रिबाकिना कजाखस्तान की। अब है पुरुष युगल की बात करें, पुरुष युगल में रोहन बोपन्ना और रामकुमार रामनाथन, ये दोनों भारत के हैं और उपविजेता रहे हैं इवान डोडिग क्रोएशिया के और मार्सेलो मेलो ब्राजील के। ये दोनों जो हैं विजेता और उपविजेता थे पुरुष युगल के।
महिला युगल में रहे हैं एस्ले बार्टी और स्टार्म सैंडर्स, दोनों ऑस्ट्रेलिया के हैं। उप विजेता रहे हैं दारिजा जुराक श्रेयर क्रोएशिया के हैं और एंड्रेजा क्लेपैक स्लोवानिया के हैं। एंड्रेजा क्लेपैक कहाँ के? स्लोवानिया के। ये दोनों महिला उपविजेता रहे हैं। अब है एटीपी कप 2022। एटीपी कप का यह तीसरा संस्करण था जो सिडनी ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ है और एक से लेके 9 जनवरी तक हुआ है। और इस एटीपी कप में विजेता टीम कनाडा रहे हैं और उपविजेता की बात करें तो स्पेन रहे हैं। एटीपी कप अवार्ड 2021 यह जो है एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल द्वारा, यानी एटीपी शॉर्ट में कहते हैं, के द्वारा एक सत्र में खिलाड़ी द्वारा किए गए प्रदर्शन के आधार पर दिए जाने वाला पुरस्कार है और इसकी घोषणा 17 दिसंबर 2021 को की गई। और पुरस्कार की श्रेणी तथा विजेता का नाम देखते हैं। तो एटीपी कप में एटीपी नंबर वन खिलाड़ी रहे हैं नोवाक जोकोविच, जो सातवीं बार रहे हैं। और नोवाक जोकोविच कहाँ के हैं? साइबेरिया के हैं। और एटीपी एटीपी नंबर एक जोड़ी की बात करें यानी युगल की बात करें तो निकोल मैक्टिक एवं मैंट पाविक रहे हैं जो क्रोएशिया के हैं। Comeback player of the year में रहे हैं मैकेंजी मैकडोनाल्ड अमेरिका के, comeback player of the year में। Most improved player of the year में असलान करात्सोव रूस के हैं और न्यूकमर ऑफ ईयर में जेनसन ब्रुक्साई अमेरिका के। आगे देखते हैं। Stefan Edberg, Stefan Edberg sportsmanship award ये जीते हैं राफेल नडाल जो स्पेन के हैं। राफेल नडाल स्पेन के हैं। Arthur Ashe humanitarian award, Arthur Ashe humanitarian award ये मार्कस डैनियल जीते हैं और न्यूजीलैंड के हैं। फैंस फेवरेट अवार्ड के एकल विजेता रहे हैं रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के। फैंस फेवरेट अवार्ड युगल की बात करें पियरे ह्यूजिस हर्बर्ट और निकोलस माहुत दोनों फ्रांस के हैं। पियरे ह्यूजिस हर्बर्ट, निकोलस माहुत दोनों फ्रांस के हैं। इन्हें फैंस फेवरेट अवार्ड युगल से सम्मानित किया गया है। Coach of the year Facundo Lugones Argentina के। Coach of the year Facundo Lugones कहाँ के? अर्जेंटीना के हैं। Ron Buckman media excellences award ये जीते हैं प्रज्वल हेगड़े कहाँ के हैं? भारत के हैं। ATP Masters hundred tournament of the year की बात करें तो बीएनपी परिबास ओपन जीते हैं इंडियन वेल्स और कहाँ के? इंडियन वेल्स के हैं बीएनपी परिबास ओपन। और ATP 500 tournament of the year Erste Bank Open जीते हैं कहाँ के? वियना के।
ATP 250 tournament of the year जीते हैं कतर एक्सान मोबाइल ओपन, जो कहाँ के हैं? दोहा के हैं। अब है डेविस कप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है डेविस कप 2021। यह जो है पुरुष टेनिस में एक अंतर्राष्ट्रीय टीम प्रतियोगिता है और इसे फाइनल मैड्रिड स्पेन में संपन्न हुआ है। फाइनल मैड्रिड कहाँ संपन्न हुआ था? स्पेन में संपन्न हुआ था और इसके विजेता रहे हैं रूस के, जो तीसरी बार यह खिताब जीते हैं। और उपविजेता की बात करें तो क्रोएशिया के थे। कहाँ के? उपविजेता क्रोएशिया के। क्रिकेट, अब क्रिकेट की बात करते हैं। क्रिकेट में आईसीसी अवार्ड 2021, आईसीसी अवार्ड द्वारा घोषित 24 जनवरी 2022 के प्रमुख विजेता आईसीसी पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर यानी सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जीते हैं शाहीन अफरीदी, जो पाकिस्तान के हैं। काफ़ी नाम इनका चर्चा में रहा है, आप लोगों को पता होगा, शाहीन अफरीदी पाकिस्तान के। और आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर में रहे हैं जो राजेल हेलो हेहो फ्लिट ट्रॉफी जीते हैं, वो स्मृति मंधाना भारत की हैं। स्मृति मंधाना को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर से के लिए चुना गया है। आगे देखते हैं, आईसीसी पुरुष test cricketer of the year Joe Root England के हैं। आईसीसी पुरुष test cricket of the year कौन चुने गए हैं? जो रूट, कहाँ के? इंग्लैंड के। आईसीसी महिला ODI cricketer of the year Lizelle Lee दक्षिण अफ्रीका के। लिजले ली को महिला ODI cricketer of the year चुना गया है। नेक्स्ट है आईसीसी पुरुष ODI cricketer of the year Babar Azam Pakistan के चुने गए हैं। आईसीसी पुरुष महिला associate cricketer of the year की बात करें तो आंद्रिया मेजेपेंडा ऑस्ट्रेलिया के। उसके बाद आईसीसी पुरुष associate cricket of the year Zeeshan Masood कहाँ के हैं? ओमान के हैं। और ICC emerging cricketer of the year महिला में चुना गया है फातिमा सना को, पाकिस्तान की है। और ICC emerging cricketer of the year पुरुष में चुना गया है जानेमन मलान दक्षिण अफ्रीका को। जानेमन मलान दक्षिण अफ्रीका के हैं ये। और आईसीआईसी सॉरी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय cricket of the year Tammy Beaumont को चुना गया है, जो इंग्लैंड के हैं। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय cricket of the year Mohammad Rizwan को चुना गया है, ये भी पाकिस्तान के हैं। और ICC umpire of the year चुना गया है मराइस इरेसस, जो दक्षिण अफ्रीका के हैं। मराइस इरेस्मस कहाँ के हैं? दक्षिण अफ्रीका के। इन्हें ICC umpire of the year चुना गया है। और वर्ष 2021 में आईसीसी पुरुष ओडीआई तथा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय टीम का कप्तान बाबर आजम पाकिस्तान को चुना गया। और इन दोनों ही टीमों में कोई भी भारतीय क्रिकेटर शामिल नहीं है। 2021 की आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम में तीन भारतीय खिलाड़ी रोहित शर्मा, ऋषभ पंत और रविचंद्रन अश्विन को स्थान मिला है। अगला है एशेज श्रृंखला 2021-22। एशेज श्रृंखला जो है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ है और इस श्रृंखला में कुल पाँच टेस्ट मैच खेले गए थे और इसमें विजेता रहे हैं ऑस्ट्रेलिया चार जीरो से। और इस श्रृंखला में ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के कप्तान पैट कमिंस और इंग्लैंड के कप्तान जो रूट थे। ट्रेविस हेड जो ऑस्ट्रेलिया को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है। ट्रेविस हेड को ऑस्ट्रेलिया को ट्रेविस हेड कहाँ ऑस्ट्रेलिया के हैं जिन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है। और इस श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट सर्वाधिक विकेट मतलब 21 विकेट ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज पैट कमिंस ने लिया है। श्रृंखला में सर्वाधिक रन लिए हैं ट्रेविस हेड जो तीन रन लिए हैं और ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। अगला है विश्व विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप। जनवरी 2023 में पहली बार विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप का आयोजन भारत के केरल में किया जाएगा 2023 में। और अखिल भारतीय बधिर खेल परिषद द्वारा इस चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। यह चैंपियन केरल के तिरुवनंतपुरम में आयोजित होगी। अगला है विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22। तो भारत का लिस्ट एक क्रिकेट टूर्नामेंट भारत के विभिन्न शहरों में आयोजित किया गया है और 26 दिसंबर 2021 को तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के बीच फाइनल मुकाबला जयपुर, राजस्थान के स्थित सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेला गया। और प्रतियोगिता में विजेता टीम रहे हैं हिमाचल प्रदेश, जिन्होंने पहला खिताब जीता है, और उप विजेता रहे हैं Tamil Nadu. Player of the match final में चुना गया है शुभम अरोरा को हिमाचल प्रदेश का, जिन्होंने 136 रन बनाया था। हिमाचल प्रदेश के कप्तान ऋषभ धवन और तमिलनाडु के कप्तान विजय शंकर थे। प्रतियोगिता में सर्वाधिक रन ऋतुराज गायकवाड़ महाराष्ट्र के, जिन्होंने कुल 603 रन बनाया, और सर्वाधिक विकेट यश ठाकुर लिए विदर्भ, जो सात मैचों में 18 विकेट लिए। ICC player of the month नवंबर एवं दिसंबर 2021 के लिए चुना गया है। नवंबर 2021 हेतु आईसीसी द्वारा प्लेयर ऑफ द मंथ के विजेता की घोषणा की गई है, जो 13 दिसंबर 2021 को की गई थी। ICC men's player ICC men's player of the month जो नवंबर 2021 में चुना गया है वो डेविड वार्नर को चुना गया। किन्हें? डेविड वार्नर को। और ICC women's player of the month ये हेली मैथ्यूज को चुना गया है। ये कहाँ की है? वेस्ट इंडीज की है, हेली मैथ्यूज। दिसंबर 2021 हेतु ICC player of the month घोषित किया गया है और ICC men's player of the month Ajaz Patel New Zealand के चुने गए हैं। ICC men's player of the month की बात करें तो एजाज पटेल को चुना गया है, जो कहाँ के हैं खिलाड़ी? न्यूजीलैंड के हैं।
अगला बात करते हैं सीनियर महिला क्रिकेट चैलेंजर ट्रॉफी। सीनियर महिला क्रिकेट चैलेंजर ट्रॉफी जो है 2021-22, ये दसवीं सीनियर महिला क्रिकेट चैलेंजर ट्रॉफी 2021-22 संपन्न हुआ है और प्रतिभागी टीम चार रहे हैं, India A, India B, India C और इंडिया डी। प्रतियोगिता में जीत जो हुआ है वो इंडिया ए को प्रथम खिताब मिला है और उपविजेता इंडिया डी रहे हैं। इंडिया ए की कप्तान स्नेह रा, स्नेह राणा और इंडिया डी की कप्तान पूजा वस्त्राकर थी। ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इतना नहीं बस कौन सा ट्रॉफी कौन से राज्य को मिला है, कौन से देश को मिला है, ये सब इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप लोग थोड़ा सा ध्यान से याद कीजिएगा। फिर है न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का भारत दौरा। तो न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का भारत दौरा संपन्न हुआ और इस दौरान दोनों देश के मध्य तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी तथा दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला आयोजित की गई। तीन अंतर्राष्ट्रीय, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, हाँ, तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला भारत ने क्लीन स्वीप करते हुए तीन जीरो से अपने नाम कर ली और player of the player of the series Rohit Sharma Bharat के चुने गए हैं। प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया है? रोहित शर्मा। कहाँ के खिलाड़ी हैं? भारत के हैं। दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला भारत ने एक जीरो से अपने नाम की। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए इस श्रृंखला के दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने न्यूजीलैंड को तीन सौ बहत्तर रनों से पराजित किया और यह टेस्ट क्रिकेट में भारत की रनों के अंतर की दृष्टिकोण से अब तक की सबसे बड़ी जीत है। इसी मैच में न्यूजीलैंड के स्पेन स्पिन गेंदबाज एजाज पटेल ने भारत की पहली पारी के सभी दस विकेट अपने नाम कर लिए। अगला है, दूसरी पारी में उन्होंने चार विकेट के साथ दूसरे टेस्ट मैच में कुल चौदह विकेट लिए और दूसरे टेस्ट मैच में पहली बार सॉरी पहली पारी में न्यूजीलैंड का टीम महज बासठ रनों पर ऑल आउट हो गई थी, जो न्यूजीलैंड की टीम का भारत के विरुद्ध न्यूनतम टेस्ट स्कोर है। साथ ही टेस्ट क्रिकेट में किसी भी टीम द्वारा भारत के विरुद्ध बनाया गया न्यूनतम स्कोर है और भारतीय स्पिनर रविचंद्रन अश्विन टेस्ट श्रृंखला के लिए प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है। किसे चुना गया है? रविचंद्रन अश्विन को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया है। अब है formula one. Formula one world championship 2021 यह जो है अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुआ और विजेता रहे हैं फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप के मैक्स वर्स्टापेन। इससे एक क्वेश्चन तो पक्का आएगा ही कोई भी एग्जाम में। नीदरलैंड्स के हैं। कहाँ? मैक्स वर्स्टापेन कहाँ के हैं? नीदरलैंड के हैं। और रेडबुल रेसिंग होंडा के ये हैं उपविजेता रहे हैं लुइस हैमिल्टन जो ब्रिटेन के हैं और यह वर्स्टापेन का पहला फार्मूला वन किताब है।
शतरंज। शतरंज में विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप पोलैंड में संपन्न हुआ है। विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप पोलैंड में संपन्न हुआ और पुरुष वर्ग के विजेता नोदिरबेक अब्दुसत्तारोवे थे, उज्बेकिस्तान के अब्दुसत्तारोवे। और महिला विजेता रहे हैं अलेक्जेंड्रा कोस्तेन्युक, कहाँ की है? रूस की है। फिडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2021, फिडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप दुबई संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुआ और मैग्नस कार्लसन नॉर्वे ने रूस के इयान नेपोमनियाची को हराकर खिताब जीता है। किसको हराकर? नेपोमनियाची को हराकर खिताब जीता है और यह कार्लसन द्वारा विजित पांचवा विश्व खिताब है। उसके बाद है पुरुष एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2021। इस पुरुष हॉकी प्रतियोगिता का छठा संस्करण बांग्लादेश में संपन्न हुआ। कहाँ? बांग्लादेश में। और प्रतियोगिता में विजेता टीम रहे हैं दक्षिण कोरिया को, जिन्होंने प्रथम खिताब जीता है, और उपविजेता रहे हैं जापान। भारत ने पाकिस्तान को 4-3 से कांस्य पदक जीता। ग्यारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप ये पिपरी चेवार पुणे महाराष्ट्र में संपन्न हुआ और इस प्रतियोगिता में हॉकी पंजाब जो हैं वो विजेता टीम रहे हैं और उपविजेता उत्तर प्रदेश हॉकी रहा है। तीसरे स्थान पे हॉकी कर्नाटक। अगला है एफ I H hockey junior विश्व cup. F I H hockey junior विश्व कप कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में संपन्न हुआ। इसके कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में F I H hockey junior विश्व कप स्टार्ट हुआ है और इसके विजेता टीम रहे हैं अर्जेंटीना, जिन्होंने दूसरा खिताब जीता, और उपविजेता रहे जर्मनी, तृतीय स्थान पे फ्रांस। अर्जेंटीना ने 16 वर्ष के बाद जूनियर विश्व कप हॉकी का खिताब जीता है और अर्जेंटीना ने पहली बार 2005 में रॉटरडम नीदरलैंड्स में ऑस्ट्रेलिया को पराजित कर खिताब जीता था और भारतीय टीम चौथे स्थान पर रही है। इस प्रतियोगिता में शीर्ष गोल स्कोरर जो 18 गोल नीदरलैंड के माइल्स बुकेंस रहे हैं, मतलब माइल्स बुकेन जो है वो 18 गोल किए थे और टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया है टिमोथी क्लेमेंट को, फ्रांस के हैं। टूर्नामेंट के play tournament player of player of the tournament Timothee Clement को फ्रांस के हैं चुना गया है। सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर एंटोन ब्रिकमैन जर्मनी के। फेयर प्ले अवार्ड चिली के हैं, फेयर प्ले अवार्ड चिली। अब है फुटबॉल। फुटबॉल में सबसे पहले हीरो सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जो हुआ है इसमें कोझिकोड केरल में संपन्न हुआ। ये कहाँ? कोझिकोड केरल में संपन्न हुआ और कुल 32 टीमों ने इसमें भाग लिया था और इसमें विजेता मणिपुर रहे हैं, जिन्होंने इक्कीसवां बार खिताब जीता है और उप विजेता रहा है रेलवे। और व्यक्तिगत पुरस्कार की बात करें तो सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर ओकराम रोशनी देवी रही है मणिपुर की और प्रतियोगिता में सर्वाधिक गोल संध्या रंगानाथन बनाए हैं, जिन्होंने 12 गोल की बात की तमिलनाडु के। प्रतियोगिता के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी इरोम प्रेमेश्वरी देवी रही हैं मणिपुर के। वैलेन डी और पुरस्कार 2021, ये भी वी आई है, वैलेन डी और पुरस्कार 2021 ये 29 नवंबर 2021 को पेरिस फ्रांस में इस अवार्ड की घोषणा की गई, पेरिस फ्रांस में। और यह अवार्ड फ्रांस की फुटबॉल पत्रिका फ्रांस फुटबॉल द्वारा प्रतिवर्ष दिया जाता है। विजेता रहे हैं लियोनल मेसी जो अर्जेंटीना की हैं और वर्ष 1956 में पहली बार स्टेनली मैथ्यूज जो इंग्लैंड की थी यह पुरस्कार दिया गया था उन्हें पहली बार स्टेनली मैथ्यूज को। लियोनी मेसी ने सातवीं बार अंतर्राष्ट्रीय खिताब बैलन डी और जीता है। <clears throat> महिला वर्ग में यह अवार्ड एलेक्सिया पुतेलास स्पेन ने जीता है और महिला फुटबॉलर फुटबॉलरों को बैलन डी और अवार्ड 2018 दिया जा रहा है। अब है बैडमिंटन, तो Syed Modi India international badminton tournament 2022 यह जो है बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम लखनऊ में संपन्न हुआ था और इस प्रतियोगिता में महिला एकल विजेता रही हैं पीवी सिंधु और उपविजेता रही हैं मालविका बसोरा। अब है पुरुष युगल, पुरुष युगल विजेता रहे हैं मेन वेंग चोंग एवं काय बुन टी, दोनों मलेशिया के थे और उपविजेता कृष्ण प्रसाद गर्गा एवं विष्णुवर्धन गौड़ा पंजाला दोनों भारत के उपविजेता रहे हैं। महिला युगल में रहे हैं अन्ना चियोंग एवं टोह मेई झिंग, दोनों मलेशिया के हैं और उपविजेता रहे हैं त्रिशा जाली एवं गायत्री गोपी चंद, ये दोनों भारत के हैं। मिश्रित युगल की बात करें तो विजेता रहे हैं ईशान भटनागर और तनिषा क्रास्टो, दोनों इंडिया के हैं। उपविजेता में टी हेमा नागेंद्र बाबू एवं श्री वेद्या गुरजादा दोनों भारत के हैं। नेक्स्ट है योनेक्स योनेक्स सनराइज ओपन 2022, ये इसमें विजेता रहे हैं लक्ष्य सेन भारत के, उपविजेता रहे हैं लो किन यू सिंगापुर के। पुरुष युगल विजेता रहे हैं सात्विक साईराज रैकेरेड्डी एवं चिराग शेट्टी, दोनों भारत के हैं। उपविजेता मोहम्मद अहसान एवं हेंद्रा सेतियावान, दोनों कहाँ के हैं? इंडोनेशिया के हैं। All India senior ranking badminton ये जो है 16 से लेके 22 दिसंबर 2021 के मध्य चेन्नई में संपन्न हुआ था और इसमें पुरुष एकल विजेता किरण जॉर्ज रहे हैं और उपविजेता शुभंकर डे रहे हैं। महिला विजेता रही है आर्कसी कश्यप और उपविजेता रहे हैं तान्या हेमंत।
युगल, पुरुष युगल की बात करें तो हरिहरन हरिहरन अमस्सा करुणन एवं रुमन रुबन कुमार रहे हैं युगल में और उपविजेता युगल रहे हैं पुरुष में पी एस रविकृष्णन एवं एस उदय कुमार। महिला युगल की बात करें तो शिखा गौतम एवं अश्विनी भट्ट विजेता रही हैं और श्रुति मिश्रा एवं शैलजा शुक्ला उपविजेता रही हैं। मिश्रित युगल में विजेता रहे हैं रोहन कपूर, संजना संतोष और उपविजेता रहे हैं एस संजीत एवं Gauri T R. All India senior ranking badminton ये 24 से लेकर 30 दिसंबर 2021 के मध्य हैदराबाद में संपन्न हुआ और इसमें पुरुष विजेता रहे हैं पुरुष एकल विजेता मिथुन मंजूनाथन मंजूनाथन, उपविजेता रहे हैं आदित्य जोशी, महिला एकल विजेता रहे हैं मालविका बंसोरा, उपविजेता थी आकर्षी कश्यप। और पुरुष युगल की बात करें तो कृष्ण प्रसाद गांगरा और विष्णुवर्धन गौड़ पी, ये युगल पुरुष विजेता थे। और उपविजेता पी एस रविकृष्णन और एवं शंकर प्रसाद उदय कुमार ये उपविजेता रहे हैं। महिला युगल में विजेता रही हैं सिमरन सिंधी और खुशी गुप्ता, उपविजेता रही हैं बेनला के एवं श्रेयांशी बेल सेठी, बेल्ली सेठी। अब है मिश्रित युगल। मिश्रित युगल में विजेता रोहन कपूर, संजना संतोष रहे हैं मिश्रित युगल विजेता। उपविजेता है ध्रुव रावत, शिखा गौतम। अगला है बी डब्ल्यू यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021, ये जो है ह्यूलाविया स्पेन में संपन्न हुआ और प्रतियोगिता के परिणाम में पुरुष एकल विजेता रहे हैं लो किन यू, कहाँ के हैं? सिंगापुर के हैं और उपविजेता रही हैं किदाम्बी श्रीकांत भारत के। महिला एकल विजेता अकाने यामागुची जापान के और उपविजेता ताई जू यंग चीनी ताइपे के हैं। उसके बाद पुरुष युगल की बात करें तो विजेता में रहे हैं पुरुष युगल में ताकुरो होकी और युगो कोबाइशी, ये दोनों जापान के हैं और उपविजेता ही जिटिंग और टैन कियांग दोनों चीन के हैं, टैन कियांग। महिला युगल विजेता चीन चेन किंग चेन और जिया इफान दोनों चीन के हैं और उपविजेता रहे हैं ली शोही और सिन स्युंग चान, दोनों कहाँ के हैं? दक्षिण कोरिया के। मिश्रित युगल में बात करें तो डेकापोल पुवार नुक्रो और सैपिसिरी तैरातनचाई दोनों थाईलैंड के हैं जो मिश्रित युगल विजेता रहे हैं और उपविजेता यूता बतानवे और अरिशा हिगानसिनो दोनों कहाँ के? जापान के थे।
Kidambi Srikanth W B W F विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष बैडमिंटन खिलाड़ी बन गए। और ये बहुत ही इतना जो आप इसमें देख रहे हैं इस टॉपिक में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, तो इसे आप लोग देख लेंगे। एक बार हम रिपीट कर देते हैं। किदाम्बी श्रीकांत बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष बैडमिंटन खिलाड़ी बन गए हैं। भारत के ही लक्ष्य सेन ने पुरुष एकल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। लक्ष्य सेन ने कांस्य पदक जीता और यह पहली बार है जब भारत ने विश्व चैंपियनशिप में पुरुष एकल पदक को जीता है और एक रजत एक कांस्य जीता है भारत ने पहली बार। नेक्स्ट है विश्व बैडमिंटन संघ के वार्षिक पुरस्कार। यह 3 दिसंबर 2021 को विश्व बैडमिंटन संघ के वार्षिक पुरस्कारों की घोषणा की गई है और इसमें पिछले दो वर्ष से कोविड 19 के कारण यह पुरस्कार वितरण प्रभावित रहा है। इस कारण इस वर्ष का पुरस्कार वितरण हेतु नवंबर 2019 से 31 अक्टूबर 2021 तक की अवधि पर विचार किया गया है। और इस वर्ष का जो पुरस्कार है वो दो श्रेणियों में शामिल किया गया है, वर्ष का सर्वश्रेष्ठ युगल और वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन युगल। तो देखते हैं इसमें तो पुरस्कार और विजेता कौन-कौन है देखते हैं इसमें। तो श्रेणी में बात करें तो वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरुष में विक्टर एक्सेल्सन डेनमार्क के विजेता टीम रहे हैं और वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी महिला में ताई जुंग ताओ तू यिंग चीनी ताइपे के हैं, महिला खिलाड़ी हैं ये। और वर्ष में सर्वाधिक सुधार करने वाले खिलाड़ी की बात करें तो ली यांग एवं वांग चीलिन दोनों चीनी ताइपे के हैं। वर्ष की सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी लिनी रात्रि ओक्टिला इंडोनेशिया की हैं महिला में। और वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी पुरुष में क्यू जीमो चीन के। वर्ष के सर्वश्रेष्ठ युगल खिलाड़ी हैं ग्रेसिया पोली एवं अप्रियानी राहु दोनों इंडोनेशिया के हैं। वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन युगल खिलाड़ी लुकास मंजूर और फास्टिन नोएल दोनों फ्रांस के हैं। सर्वाधिक उभरता खिलाड़ी जो रहे हैं कुनलाबुत <coughs> सॉरी कुनलाबुत बितिदर्शन थाईलैंड के। अब है चौथी B W F world tour finals, ये आयोजन स्थल इसका है बाली इंडोनेशिया में। यह एक से लेके पाँच दिसंबर तक चला है और इस प्रतियोगिता में पुरुष एक एकल में विजेता टीम रहे हैं विक्टर एकलसन जो डेनमार्क के हैं और उपविजेता कुनालवुत बितिदर्शन थाईलैंड के। देखिए ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जा सकता है बिकॉज इसमें जो खेल परिदृश्य से संबंधित है उसको सारा हम कंप्लीट करवा रहे हैं, इसलिए तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए। महिला एकल, महिला एकल विजेता रहे हैं एन से यांग, कहाँ की है? दक्षिण कोरिया की। और उपविजेता रही हैं पीवी सिंधु, इन्हें कौन नहीं जानता, ये इंडिया की हैं। अब है गोल्फ।
टाटा स्टील टूर चैंपियनशिप 2021 गोल्फ का है ये टाटा स्टील टूर चैंपियनशिप 2021 यह गोल्फ प्रतियोगिता जमशेदपुर झारखंड में संपन्न हुआ और विजेता रहे हैं उदयन माने, उपविजेता राशिद खान। और इस चैंपियन को जीतने के, इस चैंपियनशिप को जीतने के साथ साथ ही उदयन माने ने सत्र 2020-21 के लिए PGTI order of the merit किताब भी अपने नाम कर लिया है। अब है स्क्वैश। स्क्वैश में जो है जूनियर महिला यूएसए ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप 2021 यह जो है ऑर्लेन स्पेक्टर सेंटर फिलाडेल्फिया में संपन्न हुआ। और महिला एकल की बात करें तो यू फिफ्टीन वर्ग में विजेता रहे हैं अनाहत सिंह दिल्ली से, दिल्ली भारत के, और उपविजेता रहे हैं जायदा मारई मिस्र के। मलेशिया ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप 2021 में कुआलालंपुर मलेशिया में संपन्न हुआ है और पुरुष एकल विजेता रहे हैं सौरभ घोषाल भारत के और उपविजेता रहे हैं मिगुअल रोड्रिगेज कोलंबिया के। महिला एकल विजेता आइफा अजमान मलेशिया के और उपविजेता सलमान हनी मिस्र के। तीन वर्ष में सौरभ घोषाल का यह पहला पीएसए टूर खिताब है, तीन साल में। अब अगला है हमारा चर्चित खेल से संबंधित व्यक्ति, इसे देखते हैं। बिनीसा उमाशंकर, ये जो हैं तमिलनाडु के तिरुवन्नामलाई जिले के पर्यावरणविद हैं विनीसा उमाशंकर, और इन्हें सोलहवीं आधिकारिक क्विस बैटन रिले के लिए परिवर्तनकारी यानी कि चेंज मेकर और बैटन धारक के रूप में चुना गया है। और सोलहवीं क्विस बैटन रिले 7 अक्टूबर 2021 को लंदन के बर्मिंघम पैलेस में शुरू की गई थी और यह 28 जुलाई 2022 को राष्ट्रमंडल खेलों के उद्घाटन समारोह में समारोह में समाप्त होगी। और 22वें राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जुलाई से अगस्त 2022 बर्मिंघम इंग्लैंड में प्रस्तावित है। अब है भरत सुब्रमण्यम, ये जो है चौदह वर्षीय भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं और इन्होंने यह उपलब्धि कैटोलिका इटली में आयोजित बेरगेनी कप हासिल की है। और चेन्नई के इस खिलाड़ी ने नौ राउंड में 6.5 अंक हासिल कर चार अन्य खिलाड़ी के साथ संयुक्त रूप से सातवां स्थान हासिल किए और इन्होंने तीसरा ग्रैंड मास्टर मानदंड प्राप्त करने हेतु अपेक्षित 2500 अंक हासिल किए हैं। अगला है तस्नीम मीर। तस्नीम मीर जो है ये भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और अंडर 19 बालिका एकल में विश्व में नंबर एक रैंकिंग हासिल करने वाली पहली भारतीय बनी हैं। क्रिस मॉरिस, क्रिस मॉरिस जो हैं दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं और 34 वर्ष की उम्र में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से इन्होंने संन्यास की घोषणा किए हैं। कौन? Chris Morris.
मारिस ने 2012 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण किया और ओडीआई विश्व कप 2019 में अपना आखिरी मैच खेला। और आईपीएल 2021 की नीलामी में राजस्थान रॉयल्स ने सर्वाधिक 16.25 करोड़ रुपए में मॉरिशस को मॉरिस मॉरिस को खरीदा था। झूलन गोस्वामी झूलन गोस्वामी जो है ये लीजेंड्स लीग क्रिकेटर ने भारत के तेज गेंदबाज झूलन गोस्वामी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। और इस एम, इस एम्बेसडर राजदूत के रूप में वो महिला को प्रोत्साहित करने और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट में महिला की भागीदारी को बढ़ावा देने का काम करेगी। हाल ही में महानायक अमिताभ बच्चन भी इस लिंग के राजपूत बने हैं, जो लिंग का प्रचार करेंगे। लीजेंड लीग क्रिकेट का प्रथम संस्करण जनवरी 2022 ओमान में आयोजित हुआ है। अगला है विक्टर शानेव। विक्टर शानेव जो है ये तीन बार ओलंपिक ट्रिपल जंप जंप चैंपियन में पूर्व विश्व रिकॉर्ड धारक विक्टर शानेव का छिहत्तर वर्ष की अवस्था में निधन हो गया और तीन जनवरी को हुआ है। उन्होंने ओलंपिक खेलों में तत्कालीन सोवियत संघ का प्रतिनिधित्व किया था प्रतिनिधित्व किया था। फिर है मोहम्मद हाफिज, ये जो है पाकिस्तानी क्रिकेट खिलाड़ी हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। इन्होंने 55 टेस्ट, 218 ओडीआई और 119 टी ट्वेंटी मैचों में उन्होंने कुल बारह सौ बारह हज़ार सात सौ अस्सी रन बनाए। अब है क्विंटन डी कॉफ, ये जो है दक्षिण अफ्रीका के विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और टेस्ट मैच से उन्होंने संन्यास की घोषणा की है और 2014 में ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध टेस्ट टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण किए थे और इन्होंने चौवन टेस्ट मैच में अड़तीस पॉइंट आठ दो की औसत से कुल तैंतीस सौ रन बनाए थे। विकेट कीपर के तौर पर 221 कैच पकड़े थे और 11 स्टंपिंग किए थे। अगला है रॉस टेलर। रॉस टेलर जो है ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा किए हैं। रॉस टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण 2006 में वेस्टइंडीज के खिलाफ ओडीआई मैच में किया था। टेलर ने अपना अंतिम अंतर्राष्ट्रीय मैच बांग्लादेश के खिलाफ जनवरी 2022 में खेला है। अब है हरभजन सिंह, ये भारतीय स्पिन गेंदबाज हैं, स्पिन गेंदबाज हैं और क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा किए हैं। हरभजन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में मार्च उन्नीस में बेंगलुरु में ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध टेस्ट मैच से पदार्पण किया था और अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट कैरियर का अंतिम मैच टी ट्वेंटी उन्होंने ढाका में यूएई के खिलाफ 2016 में खेला था। अंतर्राष्ट्रीय कैरियर में हरभजन ने 103 टेस्ट मैच, 236 एक दिवसीय और 28 टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। 103 टेस्ट मैच में उन्होंने 2224 रन बनाए हैं और 417 विकेट लिए हैं।
अब है आंचल ठाकुर। ये जो हैं भारतीय महिला अल्पाइन स्कीयर हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय स्कीयर एथलीट बन गई। इन्होंने एक मिनट, इन्होंने मोंटेनेग्रो में आयोजित F I S alpine skiing प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता और इससे पूर्व इन्होंने तुर्की में आयोजित F I S alpine agender बत्तीस कप का में कांस्य पदक जीता है, बत्तीस सौ कप में कांस्य पदक जीता। अब है हरजिंदर सिंह। ये जो है भारतीय ओलंपिक संघ ने इन्हें 2022 शीतकालीन ओलंपिक के लिए भारत के सेफ डी मिशन के रूप में नामित किया है। किसे? हरजिंदर सिंह को सेफ डी मिशन के लिए। और यह खेल बीजिंग चीन में आयोजित होगा और ये वर्तमान में ice hockey association of India के महासचिव हैं। पीवी सिंधु। पीवी सिंधु जो हैं भारत, भारत की दो बार की ओलंपिक पदक जीतते पदक विजेता बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। सिंधु के अतिरिक्त चुने गए पांच अन्य सदस्य आयरिश वोंग संयुक्त राज्य अमेरिका के, रॉबिन टेबलिंग नीदरलैंड्स के, ग्रेसिया पोली इंडोनेशिया के, किम स्वेंग कोरिया के और झेंग सी वी चीन के। इन सभी को भी चुना गया है। इन सभी सदस्य का कार्यकाल 2021 से 2025 तक रहेगा। अब है ऋषभ पंत। ये जो है भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर हैं और उत्तराखंड सरकार ने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऋषभ पंत को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है और उन्हें सरकार ने युवाओं को खेलकूद एवं जन स्वास्थ्य के प्रति उत्साहित करने के उद्देश्य से राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अब है जेम्स एंडरसन। इंग्लैंड के क्रिकेटर टेस्ट बिग क्रिकेट में 100 बार नॉट आउट करने का रिकॉर्ड बनाया है। किसने? जेम्स एंडरसन ने। और उनसे पूर्व कोई भी खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में 100 बार नॉट आउट नहीं रहे हैं और एंडरसन ने यह उपलब्धि एडिलेड में खेले जा रहे हैं एशेज श्रृंखला के दूसरे मैच में हासिल की है। एंडरसन के बाद टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक बार नॉट आउट रहने वाले मामले में वेस्टइंडीज की कार्टनी वाल्स दूसरे स्थान पर है। अब है मोहम्मद आरिफ। मोहम्मद आरिफ जो है अल्पाइन स्कीइंग में दक्षिण एशिया चैंपियन, सॉरी एक बार और रिपीट करते हैं, मोहम्मद आरिफिन खान ये जो है अल्पाइन स्कीम में दक्षिण एशिया में चैंपियनशिप में हुआ है और बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 के लिए अर्हता प्राप्त की है। शीतकालीन ओलंपिक 2022 में प्रवेश पाने वाले पहले भारतीय बने हैं और वो अल्पाइन स्कीइंग की स्लालोम स्पर्धा में प्रतिभाग करेंगे।
मोहम्मद रिजवान, ये जो है पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं और इन्हें कैलेंडर वर्ष कहें तो टी ट्वेंटी मैचों में 2000 से अधिक रन बनाने के लिए विश्व रिकॉर्ड विश्व के पहले क्रिकेटर बन गए हैं। कौन? मोहम्मद रिजवान। कितना रन? 2000 से अधिक बनाए हैं। रिजवान ने यह उपलब्धि वेस्टइंडीज के विरुद्ध खेली गई तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला के अंतिम मैच में अर्जित की। और रिजवान जो है वो 2021 में टी ट्वेंटी क्रिकेट में कुल 2036 रन बनाए हैं। इससे पूर्व यह रिकॉर्ड कैरेबियाई बल्लेबाज क्रिस गेल नाम, क्रिस गेल के नाम था, जिन्होंने 2015 में टी ट्वेंटी मैच में सोलह सौ पैंसठ रन बनाए थे। अब है सिमोन बाइल्स। सिमोन बाइल्स जो है अमेरिका की आर्टिस्ट जिम्नास्ट हैं और प्रतिष्ठित टाइम पत्रिका द्वारा 2021 की सर्वश्रेष्ठ एथलीट चुनी गई है। बीबीआई है ये क्वेश्चन। अब है एजाज पटेल। एजाज पटेल न्यूजीलैंड के गेंदबाज हैं और अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में एक पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज बने हैं। एक पारी में 10 विकेट लेने वाले गेंदबाज गेंदबाज देश या वर्ष में आयोजित स्थल कहाँ था और किसके खिलाफ खेला गया था, ये देखते हैं। इसका सीरीज दिया हुआ है तो सबसे पहले छोटा कर लेते हैं ताकि पढ़ने में भी बनेगा और आप लोग देख भी पाएंगे, ठीक है। आई होप आप लोगों को दिख रहा होगा। फिर है जिम लेकर। जिम लेकर ये इंग्लैंड देश के हैं 1956 में और आयोजित किया गया था मैनचेस्टर इंग्लैंड में और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। अनिल कुंबले ये भारत के उन्नीस सौ निन्यानवे में फिरोज शाह कोटला दिल्ली में आयोजित किया गया था, ये पाकिस्तान के खिलाफ। फिर एजाज पटेल ये न्यूजीलैंड के 2021 में और ये वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में आयोजित किया गया था और यह किसके खिलाफ? भारत के खिलाफ। अब है रविंद्रन अश्विन, ये जो है प्रसिद्ध भारतीय गेंदबाज हैं और अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में तीसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बने हैं और अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट प्राप्तकर्ता भारतीय गेंदबाज की बात करें तो देखिए यहाँ सीरीज दिया हुआ है, देखते हैं गेंदबाज कौन-कौन है, मैच और विकेट <coughs> सॉरी अनिल कुंबले 132 मैच में 619 विकेट, कपिल देव 131 मैच में 434 विकेट, रविचंद्रन अश्विनी चौरासी मैच में 430 विकेट, हरभजन सिंह 130, 103 मैच में 417 विकेट, ईशांत शर्मा ये 105 मैच में 311 विकेट लिए हैं। अब है विविध, ये खेल पर चर, चर, खेल से संबंधित विविध है, इसे देखते हैं यहाँ पे। भारत के पहले बहुआयामी साहसी खेल अभियान, ये जो है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत के पहले बहुआयामी साहसी खेल अभियान में भाग लेने वाली टीम का नई दिल्ली में अभिनंदन किया है, जो 7 जनवरी को किया। और यह अभियान नवंबर 2021 में फ्रांस में National Institute of Mountaineering and Allied Sports द्वारा आयोजित किया गया है।
टीम का नेतृत्व निमास के निदेशक कर्नल सरफराज सिंह ने किया था और इस दल में कुल 12 लोग सेना के आठ जापान जप, जवान और अरुणाचल प्रदेश के चार युवा शामिल थे। अभियान दल ने आल्प्स पर्वत श्रृंखला में 2500 किलोमीटर से अधिक शीतकालीन ट्रैकिंग की, जिसमें फ्रेंच, स्विस और इतालवी आल्प्स को कवर करने वाला Tour de Mont Blanc trek भी शामिल था। इस बहुआयामी अभियान का समापन भूमध्यसागर गहरे स्क्यूबा डाइव गतिविधियों के साथ हुआ। अब है पैरा ओलंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड। ये जो है अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति, शॉर्ट में I P F I P C द्वारा घोषित किया गया है। टोक्यो 2020 पैरा ओलंपिक खेलों में उपलब्धि हेतु एथलीट टीमों टीमों आदि को पुरस्कार प्रदत्त किया गया है। अब है प्रमुख पुरस्कार। प्रमुख प्रमुख पुरस्कार में है सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट मार्शल हंग, कहाँ के? स्विट्जरलैंड के, जो व्हील चेयर रेसलर थे। और सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट डीएडी डी ग्रूट नीदरलैंड्स के, ये व्हील चेयर टेनिस खिलाड़ी थे। सर्वश्रेष्ठ team British wheelchair rugby team थी। और सर्वश्रेष्ठ नवेदित खिलाड़ी अवनी लेखरा भारत की, ये पैरा निशानेबाज थी। सर्वश्रेष्ठ नावेदित पुरुष खिलाड़ी एडम पेस्का, यह चेक गणराज्य की थी, बॉक्सिंग बॉक्सिया की खिलाड़ी थी। अगला है एस जे एफ आई पुरस्कार। ये sports journalist federation of India द्वारा घोषित है और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट फेडरेशन द्वारा मेडल सुनिश्चित किया गया है सुनील गावस्कर को। सुनील गावस्कर को यह मेडल दिया गया है और S J F I sports of the year Neeraj Chopra को चुना गया है। S J F I sports woman of the year Mirabai Chanu को, S J F I team of the year भारतीय पुरुष हॉकी टीम को, S J F I para athlete of the year पुरुष में सुमित अंतिल और प्रमोद भगत। और सुमित अंतिल का संबंध कहाँ से है, ये कहाँ के खिलाड़ी हैं, प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। उसके बाद है S J F I para athlete of the year महिला में अवनी लेखरा रही हैं। अब है कॉमनवेल्थ भारत्तोलन चैंपियनशिप 2021, ये ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न हुआ है और भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल 16 पदक जीते हैं। इन 16 पदक में चार चार स्वर्ण, सात रजत और पाँच कांस्य पदक शामिल हैं। अब देखते हैं पदक तालिका, रैंक किसका किसका है। तो सबसे पहले रैंक वन में कनाडा है, जिन्होंने पाँच स्वर्ण पदक जीते, दो रजत पदक जीते, कांस्य से जीरो मिला है और कुल की बात करें तो सात पदक कनाडा ने अपने नाम किया है। फिर भारत की बात करते हैं, भारत का रैंक दूसरे स्थान पे है और भारत ने कुल स्वर्ण पदक चार जीते हैं, रजत पदक सात जीते हैं, कांस्य पदक पाँच जीते हैं और कुल सोलह पदक अपने नाम किया है।
नाइजीरिया, नाइजीरिया जो है तीसरे स्थान पे है और यह चार <coughs> स्वर्ण पदक, एक रजत पदक, जीरो कांस्य पदक और कुल पाँच पदक अपने नाम किया है। मलेशिया चौथे स्थान पे है, ये दो स्वर्ण, एक रजत, जीरो कांस्य और तीन पदक टोटल अपने नाम किया है। श्रीलंका पाँचवें स्थान पे है, इसे एक स्वर्ण, एक रजत और पाँच कांस्य पदक मिला है और टोटल सात पदक अपने नाम किया है। तो ये इसका पदक तालिका था। अब है विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप। ये ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न हुआ और इस ताशकंद में सॉरी ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में पदक तालिका में शीर्ष पाँच देश रहे हैं। सबसे पहले दक्षिण कोरिया था, जिन्होंने कुल टोटल 21 पदक जीते हैं, जिसमें 9 स्वर्ण पदक है, पाँच रजत पदक है और सात कांस्य पदक है। दूसरे स्थान पर उज्बेकिस्तान रहा है, कुल 14 पदक जीते हैं, जिसमें छः स्वर्ण पदक है, छः रजत पदक और दो कांस्य पदक है। नेक्स्ट थाईलैंड तीसरे स्थान पर रहा है, ये टोटल 12 पदक जीता है, जिसने छः स्वर्ण है, चार रजत है और दो कांस्य पदक है। यूक्रेन की बात करें तो यूक्रेन जो है चौथे स्थान पर रहा है और ये चार पद, कुल छः पदक पदक अपने नाम किया है, जिसमें चार स्वर्ण, एक रजत, एक कांस्य पदक जीता है। रूस कुल ग्यारह पदक जीता, जिसमें चार स्वर्ण, रजत पदक एक भी नहीं जीता और कांस्य पदक वो सात जीते हैं। अब है कुल भारत सॉरी भारत कुल एक पदक यानी एक स्वर्ण के साथ तेईसवें स्थान पर रहा है। विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में भारत की तरफ से एकमात्र पदक स्वर्ण बिंद्यारानी देवी ने क्लीन एंड जर्क प्रतिस्पर्धा में जो 55 किलोग्राम भारत वर्ग में जीता है, तो इनका नाम आप लोग याद रखिएगा। अब है एशियाई नौकायन चैंपियनशिप, ये कहाँ संपन्न हुआ? थाईलैंड में, और भारत ने दो स्वर्ण पदक, चार रजत पदक और कुल टोटल छः पदक प्राप्त किए हैं। पदक तालिका में तीसरा स्थान इसे प्राप्त हुआ है भारत को, और चीन पाँच स्वर्ण पदक, एक रजत पदक, एक कांस्य पदक सहित कुल सात पदक जीते हैं। और शीर्ष स्थान शीर्ष स्थान की बात करें तो पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर चीन ही रहा है। अब है भारतीय स्वर्ण पदक विजेता, ये अर्जुन लाल जाट एवं रवि, ये पुरुष डबल स्कल्स स्पर्धा में है, और अरविंद सिंह ये पुरुष लाइट वेट सिंगल स्कल्स स्पर्धा में। अब है चौथा एशियाई यूथ पैरा खेल, ये मनामा बहरीन में संपन्न हुआ और प्रतियोगिता का आदर्श वाक्य था together rising stronger, together rising stronger. प्रतियोगिता में भारत ने 12 स्वर्ण, 16 रजत, 13 कांस्य पदक समेत कुल 41 पदक जीते हैं और पाँचवें स्थान पर भारत रहा है, सॉरी पाँचवें स्थान पर भारत रहा है। और पाँचवें एशियाई यूथ पैरा ओलंपिक खेल का आयोजन 2025 में ताशकंद यानी उज्बेकिस्तान में हुआ है। भारतीय स्वर्ण पदक <coughs> सॉरी भारतीय स्वर्ण पदक विजेता क्रमशः देखते हैं। सबसे पहले मीत हरेश कुमार टढानी, ये 100 मीटर के दौर में 100 मीटर के दौर में, उसके बाद मीत हरेश कुमार टठानी, ये 200 मीटर के दौर में, उसके बाद ईशान खंडेवाल, ये 1500 मीटर के दौर में, करणदीप कुमार, ये लंबी कूद में टी फोर्टी सिक्स और प्रवीण कुमार टी फोर्टी फोर ऊंची कूद में। तो ये इसका पदक तालिका था। आगे देखते हैं। उसके बाद एक मिनट, विकास भट्टीबाल, ये डिस्कस थ्रो में, विक्रम सिंह को भाला फेंक के लिए, Kashish Lakra club throw, Nithyasree badminton, उसके बाद है संजना कुमारी के बैडमिंटन में महिला एकल यानी S L three, Palak Kohli एवं संजना कुमारी बैडमिंटन महिला युगल, और निहाल गुप्त एवं अभिजीत सखूजा इसे बैडमिंटन पुरुष युगल में एस एल थ्री और एस एल फोर इसे शॉर्ट में कहा जाता है। अब शीर्ष पांच देश, शीर्ष पांच देश की बात करें तो ईरान जो है वो पहले स्थान पे रहा है, दूसरे स्थान पे थाईलैंड रहा है, तीसरे स्थान पे जापान, चौथे स्थान पे दक्षिण कोरिया और पांचवें स्थान पे भारत। तो इसमें देखते हैं कि ईरान जो है टोटल 122 पदक जीते हैं, जिसमें 44 स्वर्ण है, तिरपन रजत है और 25 कांस्य है। थाईलैंड कुल 75 पदक में 33 पदक स्वर्ण का जीता है, 25 रजत और 17 कांस्य पदक। जापान टोटल 55 पदक जीता है, जिसमें सॉरी एक मिनट प्लीज वेट, उसके बाद दक्षिण कोरिया टोटल सैंतालीस पदक जीता है और एक मिनट छोटा इधर कर लेते हैं, हाँ ठीक है। उसके बाद भारत टोटल इकतालीस पदक जीते हैं। नेक्स्ट है world athletic world athletics award 2021, यह जो है 1 दिसंबर 2021 को घोषित किया गया है और प्रमुख पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट कार्स्टन बरहोम नॉर्वे को चुना गया है। सर्वश्रेष्ठ महिला athlete Elaine Thompson Herah Jamaica के हैं और फीमेल राइजिंग स्टार की बात करें तो एथिंग मू अमेरिका के, male rising star Erriyon Knighton America के, woman of the year award Aju Abi George Bharat के। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चारों का नाम आप लोग याद कर लीजिएगा। उसके बाद है, चलिए फाइनली यहाँ पे समाप्त हो जाता है खेल परिदृश्य से संबंधित। तो खेल से संबंधित जितना भी था उसका को मैंने इसमें कवर करा दिया है। ये पूरे जनवरी माह का था, मतलब जनवरी और उसके साथ साथ कुछ पीछे पिछले महीने का भी था, नवंबर और दिसंबर का भी इसमें इंक्लूड था। तो आप लोग सब साथ में याद कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और एक और वीडियो इस करंट अफेयर का आएगा जो मिक्स होगा, वो छोटा छोटा टॉपिक का होगा, तो उसे मैं कंप्लीट करवा दूंगी। जैसे पर्सन ऑफ द ईयर, ये सब जो है, जो पांच महिला पुरस्कार दिया गया, ये सारा को मैं अलग अलग करके इस टॉपिक में कवर करवा दूंगी आप लोगों को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।